हेलो एव्रिवन तो मैं लेक्या गई हूँ अपना सारा समान अपने पुराने वले कबड में से इसे पहले की वीडियो में मैंने अपना बाकी का समान दिखाया था जो मैंने इधर सेट किया है और नीचे वाले section में भी कुछ कुछ है तो अभी की वीडियो में इस सारे समान को सेट करते हैं उपर वाले सेक्शन में तो लेट्स केट स्टार्टेड सबसे पहले मुझे आपको बहुत ही क्यूट सा कुछ सिखाना है यह वेडिंग काट यह विबीन यह कटिंग इतनी प्यारी है इसलिए मैंने फॉरन रख लिया इसे कि कुछ ना कुछ जरूर क यह बाइब कर सकती हूं या कुछ ना कुछ तो होई जाएगा इससे एं इस इस माय ओएल पेस्टल हर यह है ओईल पेस्टल प्रो मैक्स देख यह देखिए इसमें ए वन टू त्री फॉर फाइए सिक्स पीसेस और एक बोक्स में हैं शिक्स कलर्स यह देखिए और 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 य द्राइंग्स आप सोच रहें कि इतनी सारी ज्राइंग्स में में क्यों लिए है तो मैं बता दूं मुझे यह मिल रही थी फिफ्टीन आइगेस नहीं 12 या 15 ड्राइं कुछ थी यह यलो वाली जो होती है वह वाली ओनली 250 या 350 में कुछ थी तो अब इतनी सस्ती सीस तो कोई छोड़ेगा नहीं तो ले ली मैंने तेन चार मैंने रखी बाकी मेरी सिस्टर में ले ली एंड इस इस माय कैन्वस तो इसे खोलते हैं लेकि मैंने सब कुछ रखा है लेकिन अभी तच यूज नहीं किया है कुछ यह चोटू वाला यह बड़े वाला इसे भी यूज करेंगे और क्या है यह है हमारा कितने इंच वाला होगा अल्मोस्ट एट टू नाइन इंच इस रेडियस वाला रिंग और यह है छोटू वाला रिंग उसे भी साइड में रखते हैं और यह है क्राफ्ट पेपर्स यूज करें वाल्मोस्ट वन तू त्री पोफाइश सेवें एट नाइट नाइट इन कलर्स और इच कलर हेविं टेन पेपर्स यह भी होगा कहीं ना कहीं यूज यह है मेरा फ्रेम बनाने वाला वाइट कपड़ा ओम जी यह क्या रिवील हो गया यह सारे बबल रैप्स यह निकला था केक में बहुत ही मोटा सा था तो मैंने रख लिया इससे भी कुछ न कुछ हो जाएगा एंड इस इस माई डाइरी जहां पे मैं रिकॉर्ड रखती हूं अध्रीम भी डेडिकेशन यह है मेरे ओडर्स का रिकॉर्ड लादा नहीं है सिक्स ओर्डर्स हैं और यहां पे है कुछ इस्पेशल वह होगा नवंबर में इस नवंबर में ही होगा नवंबर थर्ड मैंने स्टार्ट किया था यूट्यूब और हो गया है आज ठीक एक महीना बिकाज तुड़े इस थर्ड और यह क्या हो गया यह शीट सारा काम कराब हो गया यही थे वह कम बखत जो गिर गह थे एक साथ यह जो साथ बिट्स है यह मैंने कितने पाउचेश खरीदे थे चोटे चोटे पाउचेश थे ऑल्मोस्ट ट्व ट्यूव फाउचे वोंगे मैंने 100 रुपीस के खरीदे थे में एक पाउच दस रुपे का और ट्व लिए थे तो अन्रिट का दे दिया था तो यह उन्डर र यहां पे सारी चेंस ही है यह एक्ट्वल में मुझे लग रहा है वेस्ट बेल्ट है जो वेस्टन पे लगाते हैं लेकिन मैं ऐसे एजा स्लिंग बैक के लिए यूज़ करूंगी और यह भी कुछ है यह सब अलग अलग था मैंने सारा असेंबल कर दिया और इस तरीके से इसे स्टोर किया है यह कुछ बीर्स यह मैंने अनपैक नहीं की यह भी कुछ सामान है और इस टाइरी इस टाइरी इस टाइरी इस अलसो जस्ट पर रूपीज फिफ्टी और यह पेपर मुझे तना पसंद आया है मैंने कहीं यूज़ भी कर लिया था अपनी फ्रेंड्स को बद्द गिफ्ट के लिए थौट्स लिखके देना था मुझे तो महां पर मैंने यूज़ किया था बहुत ही प्रीटी ब्रीटी कलर्स के बीच-बीच में पेपर सेंस में एक और बचा है यह वाला इसमें भी मैं कुछ लिखती हूं तो फिलहाल भी लेटर एफ का क्रोशे लिखा हुआ है पिन दिखात मैं रही हूं लेकिन मेरी सिस्टर देखे की तो बोलेगी जरूर मुझे तो मैं पहले ही बतारी हूं इस नोट माइन यह मेरी सिस्टर का है एंड इस हैर बेंड बनाने के लिए टूल टूल नहीं एक्सेसरी बोलेंगे शायद इस जंप रिंगा जस्ट फॉर रूपीज थर्टी इस तो यह है मैं बताती हूं यह ले लेंगे है मेडियम इसमें रख देंगे यह इसका नहीं है यह बेबी पॉटल जो होती है उसका कवर बनाया था मैंने इस पॉर ट्रायल तो यह उसका है और इस पॉइल पेस्टर यह दिखा चुआ चुआ यह हैं कुछ वाल पे खीप करने के लिए इसका मैं यूज कहां करती हूं मैं बताओं मौस्किटो निट लगाने के लिए उसके बेगर तो मैं चोटी में हूं तो पुरे घर में चिपका के रखा है मैंने यह अब गाउं तो है नहीं कि खटिया लगा लो डंडा लगा लो औ लगा लो अपनी मक्षरदानी तो इस चीज का जुगार करना पड़ता है यह मीडियम मीडियम फॉर फैबरिक कलर अगर कलर सुख जाए तो उसमें डाड लीजिए लेकिन ड्राय कलर में अगर कलर एकदम सुख जाए चमड़े ऐसा बन जाए तो उसको कोई अलाज नहीं से पड़ता है यह भी कुछ एक्सेसरी है जो मैं कहीं न कहीं लगा ही दूँगे तो इसे लगाते हैं उधर एक चीज के मैंने दिखाना ही बूल गई खोरती हूं मैं इसे वेट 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 लुक एट इस यह तो सबसे पहले क्यूट सा चोटू सा ब्रेश लेकिन इसकी क्वालिटी है बहुत ही हाई और यह है डाइरी या मीनी आर्ट बुक यस मीनी आर्ट बुक कुछ इस तरीके से होती है उपन तो मेरा मैंने इस पर एक ही क्राफ्ट किया है और वो रहा किदर गया यार अरे अम्मी कहां गया तो है नहीं दर वो गया मुझसे गुम कि कि मैंने यहां से स्कुरू खोल के एक पेपर को सेपरेट करके फिर उस पर कुछ बनाया था वो मैं साइड में दे दू अजब कि मैंने बनाया था पोटो है मिरै पास मैं गुञा है तो अदून से मेर पर सेपर पेपर्स में एक ही कि वह द भी मैं कम दोधी ह१ी जब भी और देशती हю तो इस पे बनाया था वहा गयरा रहता है तो उन्हीं पेपर्स पे लिख बिखती हूँ धे रही ज़ती हु तो यह सारा सामान भी रहा है अभी इसे असेंबल करते हैं अपने कबड में जो सामान मेरे जादा यूज में नहीं आता है उसे मैंने डाल दिया है नीचे के कंपार्टमेंट में और इसकी मैंने थोड़ी सी सेटिंग चेंज करी तोड़ी नहीं मतलब पूरा ही चेंज कर दी अब यह ड्रॉर का खाली करते हैं दिस इस माइ स्टेंड जिसे मैं वीडियो बनाती हूं इसे यहीं चिपका देते हैं नहीं यह इस सर्फेस पे तो नहीं चिपकेगा साइड में रख देते हैं यह पेपर यह मेरे गलफ्स लुक एड़ इस पेपर्स लॉट्स ओफ कलर्स यह मेरी पर्स जो मैंने मैं क्रेम से बनाई है और यह है मेरा असाइमेंट दो से लॉर बनाना बचा है तेस आर वायर्स यह blade my watch my bluetooth my glue gun and PC this is finally ready और ये इसमें मैं कुछ नहीं रख रही हुआ इसमें मैं अपना study material रखोंगी मतलब जो भी homework करना होगा या watches और एक ये trophy because इसे थोड़ा motivation मिलता है पढ़ाई करने के लिए ये 10th के school top की थी मैंने तब की trophy है तो ये भी PC में जाएगी बहुत जादा noise है background में युनों घर में बच्चा रहे तो noise तो आएगी और एक ये chain भी रहे गई है इसे भी इसमें डाल देते हैं ये भी कुछ किर गया अब ये ready है ये मैं कभी भर नहीं पाती हूँ हमेशा काट के रख देती हूँ फेको ये है मेरी डिश मैं नजाकत वाली डिश नहीं खरीती प्लेट से ही काम चलाती हूँ पेंटिंग में बस अब सब कुछ सेट है और कुछ नहीं बचा है तो थैंक यू फो वाचिंग अब डन विद इस सेटिंग एन ओल मुझे थोड़ा सा कुछ बोलना रह गया था तो इसे लिए मैंने रिशूट की हूँ तो जितनी भी वीडियो मैंने अब तक बनाई है या जितनी भी बनाऊंगी इन फ्यूचर वो सब कुछ इतने ही सामान में से बनाने वाली हूँ इसके अलावा मेरे पास कुछ भी नहीं है बस इतना ही सामान है अभी मेरे पास जो मैंने इस वीडियो में दिखाया है और इसे पहले भी एक पार्ट शोड़ किया था उसमें भी दिखाया है ये रेकेट मैंने इदर रख दी हूँ और इसका चेन कुला है बस दो लाइक, शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल और थेंक यू फोर वाचिंग फाइनली बाबाई